Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूं कि आप विटामिन B12 को, विटामिन डी को और कैल्शियम को, इन तीनों चीज़ों को अपने शरीर में कैसे पूरा कर सकते हैं बहुत ही प्राकृतिक तरीके से। सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि इनकी कमी होने से शरीर में क्या होता है। अगर शरीर के अंदर विटामिन B12 की कमी हो जाए तो नसें कमजोर हो जाती हैं, क्योंकि विटामिन B12 एक ऐसा विटामिन है जो हमारी हर एक नस के ऊपर, हर एक नर्व के ऊपर एक माइलिन की तरह, एक कवरिंग की तरह काम करता है। और अगर इसकी कमी हो जाएगी तो क्या होगा, हमारी नसें कमजोर हो जाएंगी, जल्दी दब जाएंगी, जल्दी डैमेज हो जाएंगी, चाहे वेरिकोज वेन की समस्या आ जाए या फिर नसों में दर्द होने लगे, नसों में सूजन आ जाए। ये सारी समस्याएं शरीर के अंदर विटामिन B12 की कमी से आती है। इसके अलावा विटामिन B12 की कमी से थायराइड की समस्या भी हो जाती है। इसके अलावा अगर शरीर के अंदर विटामिन डी की कमी हो जाए तो हमारे शरीर में क्या होगा, हम चाहे कितना भी कैल्शियम खा रहे हैं वो हमारे शरीर को नहीं लग पाएगा। यानी चाहे हम ढेर सारा कैल्शियम खा रहे हैं, टैबलेट खा रहे हैं कैल्शियम की, फिर भी हमारी हड्डियां खोखली ही होंगी, हमारी बोन डेंसिटी कम ही होंगी, हमारी हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो सकती हैं, जोड़ों में दर्द बढ़ सकता है, कमर दर्द हो सकता है, घुटनों में दर्द बढ़ सकता है। यानी कि हमारे शरीर में विटामिन डी होना बहुत जरूरी है अगर हम चाहते हैं कि हमारे शरीर में जो कैल्शियम है हमारी हड्डियों को मिल सके, हमारी बॉडी को, हमारे खून को मिल सके। अब बात करते हैं तीसरी चीज की। तो दोस्तों तीसरी चीज है कैल्शियम। तो शरीर में अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो कैल्शियम एक ऐसा घटक है, एक ऐसा माइक्रो न्यूट्रिएंट है, अगर इसकी कमी हमारे शरीर में हो जाती है तो हड्डियों के सभी विकार, हड्डियों की सभी समस्याएं शरीर में शुरू हो जाएंगी। घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, हाथों में दर्द, पैरों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, यानी शरीर के सभी दर्द शुरू हो जाएंगे। मांसपेशियों में खिंचाव होना, सूजन होना, ऐंठन होना, ये सारी की सारी समस्याएं शरीर में कैल्शियम की कमी से हो जाएंगी। जैसे शरीर में विटामिन डी होना जरूरी है अगर हम चाहते हैं शरीर को कैल्शियम मिल सके, उसी हिसाब से शरीर को कैल्शियम जरूरी है अगर हम चाहते हैं हमारी बॉडी को protein, iron, vitamin A, vitamin C, vitamin K मिल सके। तो वो सभी चीजें तभी मिलेंगी अगर हमारे शरीर में कैल्शियम है। तो इसीलिए जरूरी है कि हमारे शरीर के अंदर बैलेंस में, यानी सही मात्रा में विटामिन B12 भी हो, विटामिन डी भी और कैल्शियम भी हो। तो चलिए जान लेते हैं कि हम इन कमियों को कैसे अपने शरीर में पूरा कर सकते हैं। विटामिन B12 की कमी को पूरा करने के लिए आपने ये सुना होगा कि नॉनवेज ही एक ऐसा साधन है जिनके द्वारा हम विटामिन B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज मैं दो आपको ऐसे वेजिटेरियन तरीके बता रही हूँ जिनका सेवन करके आप अपने शरीर में विटामिन B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों वो है सफेद तिल।
काले तिल नहीं कह रही, काले तिल के अंदर आयरन और फाइबर ज्यादा होता है, सफेद तिल के अंदर विटामिन B12 और कैल्शियम ज्यादा होता है। अगर आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी है और विटामिन B12 की कमी है तो आपको रोजाना का रोजाना सफेद तिल का सेवन करना चाहिए। चाहे आप एक चम्मच सफेद तिल का इस्तेमाल करें, दूध के साथ कर सकते हैं, आप पानी के साथ भी कर सकते हैं। अगर आप रोजाना सफेद तिल का इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में कभी भी विटामिन B12 की कमी नहीं हो सकती। दोस्तों, सर्दियों के दिनों में तो आप सफेद तिल का इस्तेमाल गुड़ के साथ कर सकते हैं, बहुत आसानी से, बहुत फायदे होंगे, Uric acid को भी ये कम कर देगा। लेकिन अब जैसे कि गर्मियां शुरू हो चुकी हैं तो अब आप क्या करिए, एक चम्मच सफेद तिल को रात को भिगो दीजिए और सुबह आप इसको चबा चबा कर खा सकते हैं, पानी के साथ या पेस्ट बनाकर जैसे भी कंज्यूम कीजिए। यानी सिर्फ आपने भिगो कर खाना है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और गर्म नेचर वाली चीजें गर्मियों में नहीं खाई जाती। फिर हमने इसका नेचर ही चेंज कर देना है, हमने रात को इसको भिगो देना है पानी में और सुबह इसका सेवन करना है। इस तरीके से आप अपने शरीर में विटामिन B12 की कमी को पूरा कर सकते हैं। नसों की जितनी भी समस्याएं हैं, वेरिकोज वेन की समस्या हो रही है, पिंडलियों में दर्द हो रहा है, नसें दब रही हैं, नसों में Blockage आ रही है, नसों में सूजन आ रही है, ये समस्याएं दूर हो जाएंगी। इसके अलावा सफेद तेल का इस्तेमाल करने से कैल्शियम की कमी भी पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरी चीज की। जैसे कि मैंने आपको तीन चीजें बताई हैं, विटामिन B12, कैल्शियम और विटामिन डी। तो विटामिन डी की कमी को अगर आप घर पर और बहुत नेचुरल तरीके से पूरा करना चाहते हैं तो आप मशरूम का सेवन कीजिए। अगर आपके पास धूप में बैठने का समय नहीं है तो आप क्या करिए, मशरूम लेके आइए, उसे धूप में सुखाइए, वो विटामिन डी जो है वो मशरूम में चला जाएगा और इस मशरूम को आप खाइए। आप इसकी सब्जी बनाकर खा सकते हैं, इसका सूप बनाकर खा सकते हैं, जैसे भी सेवन कीजिए। यानी वो धूप में सूखी हुई मशरूम का सेवन आपने करना है, आपके शरीर में रोज का रोज विटामिन डी चला जाएगा। आप हफ्ते में दो बार भी इसका सेवन करके विटामिन डी की कमी को पूरा कर सकते हैं। अगर आप इन तीनों चीजों को, विटामिन B12 को, कैल्शियम को और विटामिन डी को अपने शरीर में कमी नहीं आने देंगे, पूरा कर लेंगे, तो आपको जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द, नसों से संबंधित समस्याएं कभी जिंदगी में नहीं सता सकती। तो बहुत आसान तरीका मैंने आपको बताया, सिर्फ दो चीजों के सेवन से आप तीन चीजों की कमी को पूरा कर रहे हैं। आप सफेद तिल के द्वारा विटामिन B12 और कैल्शियम की कमी को पूरा कर रहे हैं और मशरूम के द्वारा आप विटामिन डी की कमी को पूरा कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, आपके काम की है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिएगा। और हाँ, अगर आपके कोई भी सवाल है तो जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।